बिस्मिल्लाहिरोह्मानिरोहीम, अस्लामलेकूं वियर्स, मैं हूँ राजा आमिर अबास एड्वोकेट वियर्स, औरेडी मैं सेक्शन 154 अफ सी आर्पीसी डिसकस कर चुका हूँ आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे सेक्शन 155 अफ सी आर्पीसी Information in Non-Cognizable Cases यानिके सेक्शन 154 काबले दस अंदाजी पॉलीस केसे से रिटिड़ था और सेक्शन 155 नाकाबले दस अंदाजी पॉलीस केसे से रिटिड़ है जो Cognizable Cases होते हैं काबले दस अंदाजी पॉलीस वो ज्यादा serious होते हैं जबके Non-Cognizable Cases जो होते हैं जिसको हम उर्दों में नाकाबले दस अंदाजी पॉलीस कहते हैं, वो इतने सिर्यस नहीं होते हैं जितने के कॉगनिसेबल केसिस होते हैं, तो section 155 जो है ये non-cognisable केसिस के उपर डील करता है, जैसा कि हमने section 154 में पढ़ था जिसमें FIR लिखी जाती है, जब पॉलीस वालों को किसी वाके से related report मिलती है, तो पॉलीस वाले उससे register करते हैं, जब कि section 155 के अंदर पॉलीस वालों को जब किसी non-cognisable cases के अंदर कोई इतला मिलती है, तो पॉलीस वाले उसको station diary, जिसको हम रोजनामचा बोलते हैं, उसमें उसको record कर लेते हैं, और आम तोड़ पर पॉलीस वाले ऐसी इतला से मुतलिक कोई action नहीं लेते, और ऐसे इतला दहिंदा को पॉलीस वाले उस report की एक copy दे देते हैं, जो कि वो अपने रोजनामची में दर्ज करते हैं, नान-cognisable offense में पॉलीस वाले बगार इजारत मिलिस्टेर्ट के किसी case में investigation नहीं कर सकते, और ना किसी शक्स को ग्रिफ्तार कर सकते हैं, जब तक वो मिलिस्टेर्ट का order हासी ना कर लें, इसी तरह complaint भी मिलिस्टेर्ट के पास जा सकता है, और उसको इतला दे सकता है जर्म की बावत, और मिलिस्टेर्ट साब उसकी बास से मुतमेन होते हैं, और समझते हैं कि इसमें investigation होना जूरी है, तो ऐसी सुर्थ में मिलिस्टेर्ट पॉलीस वालों को order जारी का सकता है, कि इस नान काउगनिजेबल ओफेंस में आप लोग investigation करें, जाच परताल करें, ऐसी सुर्थ में पॉलीस वालों के पास investigation का वो इक्तियारात होगा, जो कि उनके पास cognizable offense में होता है, यानि कि section 154 के अंदर investigation करने के इक्तियारात जो पॉलीस के पास होते हैं, section 155 के अंदर अगर उनको investigation का order हो तो इसमें भी उनके पास वो इक्तियारात होते हैं, लेकि section 155 के मताबिक पॉलीस के पास power of arrest नहीं रहेगा, यानि कि वो magistrate की इजाज़त के बगार उस शखस को या किसी शखस को जो कि उस मकदमे में हैं, उसको गिरिफतार नहीं का सकते, लेकिन अगर पॉलीस आफिसर किसी केस की investigation बगार जारस में state करें, तो ऐसी सुरत में यही समझा जाएगा, केस ने section 155 का subsection 2 है, उसकी violation की है, इसी तरह किसी शखस ने अगर कोई दो offenses किये हों, जिसमें एक cognizable हो और एक non-cognizable हो, तो ऐसी सुरत में पॉलीस ऐसे मामने में investigation करने के लिए मिलिस्ट्रेट की इजारत हासिल करने की पाबन ना है, यहीं किसी शखस ने अगर दो offense किये हों, उनमें से एक कापनी दस अंदाजी पॉलीस हो, तो पॉलीस के लिए ऐसे मामने में मिलिस्ट्रेट की इजारत हासिल करने जूरी नहीं है, तो फिर ऐसे offense को cognizable ही मानने जाएगा, अब हम पार लेते हैं section 156, investigation into cognizable cases, इसमें बताया गया है कि जिस रेके से पॉलीस वालों को inquiry करने का और trial करने का provision दिया गया है chapter 15 में, तो उस तरह का कोई भी मामला अगर police station की limitation से बाहर भी है, तो फिर भी पॉलीस वाले उसके अंदर investigation कर सकते हैं, तो पॉलीस वालों को उस्तियारा दे रहा है कि पॉलीस वाले बगाएर magistrate की इजादत के covenizable offenses में जाच परताल कर सकते हैं, 156 के subsection 2 में कहा गया है कि अगर police officer किसे मामले से लेटर जाच परताल करता है, तो बाद में ये नहीं कहा जा सकता कि पॉलीस officer ऐसे मामले में empowered नहीं था सब section 3, any magistrate empowered under section 190 may order such an investigation as above mentioned, जैसे कि 154 के मताबिक आप police station जाते हैं, FIR लखवाने और मतलका जो police वाले हैं वो आपके FIR डर्ज नहीं करते, तो दुसरी option आपके पास होती है कि आप उनकी highest authority के पास जाते हैं, जैसे कि आप DPO के पास चल जाते हैं, या आप SP investigation के पास चल जात हैं अपनी शिकायत लेकर, और ऐसा मतलका officer अगर समझता है कि कोई cognizable offense बन रहा है, तो वो किसी officer की duty लगा देता है, कि इस मामले में जांच परताल करें, लेकिन अगर ऐसा हो कि superintendent of police भी समझे कि आपकी जो complaint है, उससे कोई cognizable offense नहीं बन रहा, यानि कि officer भी उसके ओपर कोई ध action मुझूद है कि आप section 156 के अंदर magistrate के पास जाएं, magistrate को application दें या उन्हें शिकायत करें, कि आपके against offense हुआ है, आप police वाले के पास गे, उन्होंने आपकी शिकायत से मुतरिक ध्यान ही दिया, आप SP के पास गे, या DP के पास गे, या RPO के पास गे, उन्होंने भी कोई action न पावर है कि वो पुलीस वालों को किये कि इस से मुतलिक F.I.R. डज करके जाँच परताल करें, 156 के अंदर जब magistrate आडर करता है कि F.I.R. डज करके जाँच परताल करें, तो इसमें जो चीज एहम है वो ये है कि ये pre-cognizance stage है, pre-cognizance stage मतलब कि magistrate ने अभी आपके मामले म अपना mind reply नहीं किया, क्योंकि आप जब magistrate के पास जा रहे हैं कोई मामला लेकर तो magistrate को क्या पता कि इस मामले में क्या हुकाइक है, क्योंकि वो तो कोट में बठा हुआ है, magistrate को क्या पता कि कोई वाक्य हुआ है या नहीं हुआ, magistrate ने तो सिर्फ आपकी कहाने सुनी और magistrate उस वक्त होता है कि जब section 202 के अंदर magistrate जांज परताल के लिए आडर करता है याई कि section 202 के तहरे जब magistrate जांज परताल के लिए आडर करता है तो वो post-cognizance stage होती है वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया अगर आपको मेरी वीडियो पसान रही हो तो प्लीस लाइक और शेयर कर दे मेरी चैनल को सबस्क्राइब कर दे और बैल आइकन को प्रेस कर दे अल्ला आफिस